आना रे आना रे, दिल है दीवाना रे। ए, जयपुर से निकली गाड़ी दिल्ली चले हल्ले हल्ले। सच्ची सच्ची कहता हूँ मैं झूठ न बोलूँगा, न झूठ बोलूँगा, एक दिन तेरा धीरे से दर।
तो बताइए दोस्तों, कैसे लगे आपको गुरुदेव फिल्म के गानों की झलकियाँ? उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छी लगी होंगी, क्योंकि इस फिल्म में भी एक दो गाने बहुत अच्छे हैं जो कि हम उस ज़माने में बहुत ज़्यादा सुना करते थे, जैसे कि आना रे आना रे दिल है दीवाना रे। जी हाँ दोस्तों, ये गाना गुरुदेव फिल्म का ही है। तो आज के वीडियो में हम इसी audio cassette का रिव्यू करेंगे, इसकी संपूर्ण जानकारी आपको देंगे एवं इसके गानों की झलकियाँ भी आपको सुनाएंगे। तो वीडियो एंड तक देखना, अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करना और पर्सनली गुरुदेव फिल्म का कोई भी गाना आपको पसंद हो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, क्योंकि आप जब कमेंट करते हैं ना तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। और यदि आप भी audio cassette के दीवाने हैं और आपने इन्हीं audio cassette से अपना मनोरंजन किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक करना। तो चलिए आज का ये वीडियो शुरू करते हैं और करते हैं एचएमवी कंपनी पर आई गुरुदेव फिल्म का audio cassette review. तो फाइनली दोस्तों आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारी फिल्म गुरुदेव, उसकी audio cassette हमारे पास सिर्फ एक ही है जो कि एचएमवी कंपनी पर आई थी। जैसा कि आप जानते हैं ये बहुत ही पुरानी कंपनी उस ज़माने की थी जब audio cassette चला करती थी। बहुत ही प्यारी audio cassette है, देख सकते हैं। और ये मास्टर audio cassette है, फिल्म का नाम है गुरुदेव। जी हाँ दोस्तों, ऋषि कपूर, अनिल कपूर और श्रीदेवी इस फिल्म में मुख्य भूमिकाओं में थे। और जैसा कि आप देख सकते हैं इस audio cassette में यहाँ पर लिखा है गुरुदेव, यहाँ पर एचएमवी का लोगो लगा हुआ है। म्यूजिक राहुल देव बर्मन, मतलब आर डी बर्मन का था। लिरिक मजरूह सुल्तानपुरी के थे। और इधर देखने पर आप देख सकते हैं गुरुदेव लिखा है, एचएमवी का बहुत ही पुराना लोगो लगा हुआ है। और इसी और यदि हम इसकी पैकिंग की बात करें तो चार उन्नीस सौ बानवे की पैकिंग है। फाइनली ये मास्टर audio cassette है, क्योंकि फिल्म दोस्तों उन्नीस सौ तिरानवे में आई थी और audio cassette उन्नीस सौ बानवे में भी मार्केट में आ गई थी। और इधर देखने पर इसके गाने लिखे हुए हैं। चलिए कैसेट दिखाते हैं। तो ये रही दोस्तों गुरुदेव फिल्म की ओरिजिनल मास्टर कैसेट। यहाँ पर एचएमवी का लोगो लगा हुआ है, यहाँ पर गुरुदेव लिखा हुआ है और ये साइड भी है। और ये पीले कलर वाली बहुत ही पुरानी कैसेट है, जैसा कि आप देख सकते हैं रील बहुत अच्छी है। और ये साइड ए है, यहाँ पर भी गुरुदेव लिखा हुआ है, एचएमवी का लोगो लगा हुआ है और यहाँ पर खुदा हुआ है एचएमवी भी लिखा हुआ है। और ये साइड ए है और बहुत ही प्यारी audio cassette है। चलिए आपको कैसेट का कवर दिखा देते हैं। यदि कवर देखें तो बहुत ही पुराना कवर है, कवर में खास ज़्यादा कुछ है नहीं, सिर्फ यहाँ पर ही है। बाकी इधर इसके गाने लिखे हुए हैं। अब गाने कौन से हैं चलिए पहले आपको उसकी जानकारी दे देते हैं। और गानों की बात करें तो बहुत ही प्यारे गाने हैं, जैसा कि साइड ए का पहला गाना है जयपुर से निकली गाड़ी। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही प्यारा गाना है आशा भोसले एवं शैलेंद्र सिंह की आवाज़ में। साइड ए का दूसरा गाना है मेरा कहाँ मानोगी, आशा भोसले की आवाज़ में।
और साइड ए का तीसरा गाना है एक दिन तेरा धीरे से, आवाज़ें हैं अमित कुमार की। चलिए अब हम साइड बी की बात कर लेते हैं। तो साइड बी में जो पहला गाना है वो है दोस्तों आना रे आना रे दिल है दीवाना रे, ये बहुत अच्छा गाना है, आशा भोसले, अमित कुमार एवं शैलेंद्र सिंह की आवाज़ में। और साइड बी का दूसरा गाना है आजा सुन ले सदा, आशा भोसले एवं राहुल देव बर्मन की आवाज़ में। साइड बी का लास्ट गाना है हल्ले हल्ले, जिसमें आवाज़ है आशा भोसले एवं शैलेंद्र सिंह की आवाज़। तो फाइनली इस audio cassette में छः गाने दिए हुए हैं। अब आप मुझे कमेंट करके बताना कि इन छः गानों में से आपको सबसे ज़्यादा कौन सा गाना पसंद है जो कि आप उस ज़माने में सुना करते थे। तो दोस्तों अभी आपको मैंने कैसेट भी दिखा दी और इसका कवर भी दिखा दिया। तो चलिए अब हम इस फिल्म की संपूर्ण जानकारी आपको दे देते हैं एवं इस फिल्म से जुड़ी कुछ अनसुनी बातें भी आपको बता देते हैं, लेकिन उससे पहले एक बार और सुना देते हैं गानों की झलकियाँ।
आना रे आना रे, दिल है दीवाना रे। ए, जयपुर से निकली गाड़ी दिल्ली चले हल्ले हल्ले। सच्ची सच्ची कहता हूँ मैं झूठ न बोलूंगा, न झूठ बोलूंगा, एक दिन तेरा धीरे से दर।
दोस्तों Gurudev उन्नीस सौ तिरानवे में बनी रोमांटिक एक्शन एवं ड्रामा से भरपूर थी। इस फिल्म में हमको मुख्य भूमिकाओं में नजर आए थे ऋषि कपूर, अनिल कपूर, श्रीदेवी, कादर खान, किरण कुमार, डैनी डेंजोप्पा, प्राण, सत्येंद्र कपूर, सीमा देओ, महावीर शाह, तेज सप्रू, चंद्रशेखर, हरीश पटेल, मेघमोहन असरानी एवं बीजू खोटे। इसके डायरेक्टर विनोद मेहरा एवं राज सिप्पी थे। प्रोड्यूसर भी इसके विनोद मेहरा साहब थे। स्टोरी प्रयागराज एवं के के सिंह की थी। डायलॉग्स भी के के सिंह के थे। म्यूजिक आर डी बर्मन का था। लिरिक मजरूह सुल्तानपुरी के थे। इसकी रिलीजिंग डेट थी तीन सितंबर उन्नीस सौ तिरानवे और बॉक्स ऑफिस पर ये फिल्म फाइनली एवरेज रही थी। तो चलिए अब हम Gurudev फिल्म से जुड़ी कुछ अनसुनी बातें आपको बता देते हैं। फैक्ट नंबर वन, vinod mehra इस फिल्म को डायरेक्ट कर रहे थे। इस फिल्म की पूरी शूटिंग ख़त्म होने से पहले ही उनकी मौत हो गई थी। फिर इस फिल्म की बाकी शूटिंग को राज सिप्पी ने डायरेक्ट करके पूरा किया था। फैक्ट नंबर दो, इस फिल्म में श्रीदेवी ने छठवीं और आखिरी बार डबल रोल निभाया था। उन्होंने इस फिल्म में रोशी और प्रिया का रोल निभाया था। इससे पहले उन्होंने गुरु, चालबाज, नाकाबंदी, लम्हे और खुदा गवाह जैसी फिल्मों में भी डबल रोल निभाया था। फैक्ट नंबर तीन, जब vinod mehra की मौत हो गई थी तब ऐसी खबरें आ रही थी कि इस फिल्म की बाकी शूटिंग राकेश रोशन डायरेक्ट करके पूरा करेंगे, जबकि इस फिल्म की बाकी शूटिंग राज सिप्पी ने पूरा किया था।
फैक्ट नंबर चार, विनोद मेहरा को शुरू से ही फिल्म बनाने का शौक था। आखिरकार सन 1988 में उन्होंने अपनी पहली फिल्म गुरुदेव की अनाउंसमेंट की और इस फिल्म का खुद वो डायरेक्ट और प्रोड्यूस कर रहे थे। लेकिन अफसोस की बात है कि पहली फिल्म को देखना तो दूर की बात है, इस फिल्म की शूटिंग भी वो पूरा नहीं कर पाए थे। फैक्ट नंबर पाँच, विनोद मेहरा ने इस फिल्म की 80% शूटिंग पूरी कर ली थी, लेकिन फिर डेट्स की प्रॉब्लम होने लगी थी, फिल्म अटक गई थी। फिल्म की शूटिंग दोबारा शुरू हो पाती इससे पहले ही विनोद मेहरा की मौत 1990 में हो गई थी। उनकी मौत होने के तीन साल बाद ये फिल्म रिलीज हो पाई थी। फैक्ट नंबर छः, विनोद मेहरा इस फिल्म में श्रीदेवी से पहले मंदाकिनी को लेना चाहते थे, लेकिन श्रीदेवी जब सुपरस्टार थीं इसलिए उन्होंने अपना मन बदलकर श्रीदेवी को ही इस फिल्म में लेने का फैसला किया था। तो दोस्तों, अभी हमने विनोद मेहरा साहब की पहली और लास्ट फिल्म का audio cassette review देखा, जिसका नाम गुरुदेव था। उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो लाइक करना और पर्सनली आपको गुरुदेव फिल्म का कोई भी गाना पसंद हो मुझे कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर बताना। तो चलिए मिलते हैं कल शाम के सात बजे उन्नीस सौ तिरानवे में आई किसी अगली ऑडियो कैसेट के रिव्यू के साथ। जब तक के लिए आप खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।